आप दुनिया से कितने भी पीछे रहिए, पर अपनी तैयारी इतनी बेहतर कीजिए कि आप कभी भी उनसे आगे निकल सकें। इसी के साथ में मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Competition Community में। मध्य प्रदेश की लोक कला और संस्कृति के संदर्भ में हम अध्ययन कर रहे थे, जिसमें हमने पहले पार्ट में मध्य प्रदेश में lokgayn को देखा था। सबसे पहले क्विक रिवीजन कर लेते हैं थोड़ा सा कि हमने क्या क्या देखा है। तो मध्य प्रदेश में कला संस्कृति की परिभाषा कितने अंगों में बांटा गया है, lokgayn, loknritya, शिल्प कला, लोक नाट्य और लोक चित्रकला। फिर हमने देखा था कि मध्य प्रदेश में lokgayn को चार भागों में बांटा गया है। हम सारी चीजों को चार भागों में ही बांट के चलेंगे, मालवा, निमाड़, बुंदेलखंड और बघेलखंड। मालवा के लोकगीत में हमने भरथरी गायन देखा था, जो कि राजा भरथरी से संबंधित था। फिर हमने संजा गीत देखे थे, जिसमें संजा माई के गीत गाए जाते हैं। फिर हमने निर्गुड़ी गायन देखा, जिसमें पार ब्रह्म ब्रह्म की उपासना की जाती है। फिर रेलो गायन हमने देखा, भीड़ गायन देखा, बरसाती वार्ता जो कि बरसात के समय गाया जाता है, तेजाजी गायन जिसमें संत तेजाजी के गीत गाए जाते हैं। निमाड़ का लोक गायन देखा हमने, जिसमें कलगी तुर्रा, काया खो, नाथपंथी, गरबा गरबी और संत सिंगाजी के गीत भी गाए जाते हैं। बघेलखंड के गायन देखा, आल्हा गीत, देवारी गायन और बम्बुलिया गायन, बैरायट गायन, जगदेव का पुआरा, फाग गीत और हरदौल की मनौती। इतना सब कुछ हमने बघेलखंड में देख लिया। अब बात करेंगे मध्य प्रदेश में लोक नृत्यों की। लोक नृत्य का मतलब फोक डांस की, कि मध्य प्रदेश में कौन से क्षेत्र में किस किस प्रकार के फोक डांस होते हैं। वही हमारे चार विभाजन कंप्लीट रहेंगे, पहला मालवा, दूसरा निमाड़, तीसरा बुंदेलखंड, चौथा बघेलखंड। ये तो आपको याद ही हो जाना चाहिए कि चार भागों में बांटा गया हर संस्कृति को, हर कला को। तो सबसे पहले हम चलेंगे मालवा के लोक नृत्य की तरफ में। तो मालवा के लोक नृत्यों में कौन सा लोक नृत्य आपको पहले दिखाई देता है? तो एक नृत्य है जिसे कहा जाता है रजवाड़ी नृत्य। रजवाड़ी, आपने रजवाड़ा समझ में आ रहा है कुछ नाम से? रजवाड़ा, रजवाड़ा कहाँ हुआ करता था? राजस्थान वाले क्षेत्र में हुआ करता था। तो ये नृत्य जो है पूरी तरह से राजस्थान से प्रेरित नृत्य है और ये जो होता है ये मालवा के क्षेत्र में होता है, क्योंकि मालवा का जो कुछ क्षेत्र है वह राजस्थान से जुड़ा हुआ है, तो इस कारण से यहाँ पर रजवाड़ी नृत्य भी होता है। इस नृत्य में क्या करती हैं महिलाएं जो है वो घाघरा पहन के नृत्य करती हैं। इनके सर पे मटके भी रखे होते हैं, अलग-अलग मुद्रा में यह नृत्य किया जाता है। मुख्यतः जो यह नृत्य है यह महिला प्रधान नृत्य है। प्रधान का मतलब होता है कि मुख्यतः महिलाएं इस यह नृत्य करती हैं, पुरुषों के द्वारा भी किया जाता है, लेकिन पुरुष अब घाघरा पहन के तो करेंगे नहीं या साड़ी का पल्लू पकड़ के तो करेंगे नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं मटकी लोक नृत्य। मटकी लोक नृत्य यह भी राजस्थान से प्रेरित है। इसमें क्या किया जाता है, एक मटकी उसके ऊपर दूसरी, उसके ऊपर तीसरी, उसके ऊपर चौथी, मतलब जितनी हो सके उतनी मटकियां रख के महिलाओं के द्वारा नृत्य किया जाता है, इसे मटकी नृत्य कहते हैं। ये आप देख सकते हैं, देखिए इन्होंने कितना एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात मटकी रखी हुई है इन्होंने। तो सात मटकियों को रख कर ये महिला जो है यह नृत्य कर रही है। जो मटकी नृत्य है किस क्षेत्र में? मालवा के क्षेत्र में होता है।
मुख्यतः कहाँ का नृत्य है? तो ये राजस्थान की संस्कृति है मुख्यतः। देखो ये मालवा नहीं है ना, ये निमाड़ होगा, कि गलती से मालवा लिखा गया है तो यहाँ पे होगा निमाड़। तो निमाड़ के लोक नृत्य, पहला है गणगौर लोक नृत्य। देखो गणगौर कब होता है, कहाँ आयोजित होता है, ये देख लेते हैं। गणगौर लोक नृत्य जो है वह हम आयोजित करते हैं कहाँ पर? बड़वानी, खंडवा, खरगोन की तरफ में। यह लोक नृत्य राजस्थान से प्रेरित है। इस लोक नृत्य में एक माता है जिनका नाम है रनुबाई, तो रनुबाई की उपासना की जाती है और इसी लोक नृत्य को हम, आपने देखा होगा कि चैत्र माह में, आपको पता होगा कि हमारे यहाँ दो नवरात्रे होते हैं। तो जब हमारे यहाँ दो नवरात्रे हो रहे हैं तो उसमें से एक नवरात्रा वो होता है जिसमें हम माता की प्रतिमा को स्थापित करते हैं, दूसरा नवरात्रा जो होता है वो चैत्र माह का होता है। तो चैत्र माह के नवरात्रे में नौ दिन के लिए निमाड़ वाले क्षेत्र में यह उत्सव मनाया जाता है, जिसे गणगौर उत्सव के नाम से जानते हैं। इसमें रनुबाई, माता रनुबाई और सूर्य देव की उपासना की जाती है। यह जो नृत्य है यह मुख्यतः महिला प्रधान नृत्य है और ये गणगौर के समय में ही किया जाता है। इसके अलावा एक चीज और आपको याद रखनी है, इस नृत्य के लिए मुख्यतः जो वाद्य यंत्र है वो ढोल है और थाली है, अर्थात ढोल और थाली बजाकर यह नृत्य संपन्न किया जाता है। बात करेंगे काठी नृत्य की। देखो काठी नृत्य क्या है ना, पहले ये चीज अच्छे से समझ लो। काठी नृत्य का मुख्य मतलब ये होता है कि एक प्रकार का वह नृत्य जो कि भगवान शिव को समर्पित है। इसके अलावा ये जो नृत्य है इसमें जो आपको ये वेशभूषा दिखाई दे रही है ना, ये जो अलग सी वेशभूषा दिखाई दे रही है, ये वेशभूषा संबंधित है बाना से। तो इस वेशभूषा को कहा जाता है बाना। यह जो नृत्य है वह निमाड़ का नृत्य है। इसके अलावा यह नृत्य बुंदेलखंड और बघेलखंड दोनों में भी किया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं हम, ये है फेफरिया नृत्य। देखो फेफरिया नृत्य कहाँ पर आयोजित होता है? तो ये जो है, ये जो नृत्य है फेफरिया नृत्य, यह मुख्यतः विवाह समारोह में किया जाता है, विवाह के समय किया जाता है। किस क्षेत्र में? निमाड़ के क्षेत्र में। इसके अलावा ये सामूहिक नृत्य है। ये आपने वो देखा है, लड़कियां लोग ऐसे चक्री बनाकर ऐसे पकड़ के, हाथ पकड़ के चक्रियां बनाकर घूम घूम के डांस करती हैं जो, तो वही डांस ये फेफरिया डांस कहलाता है। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं मांडलिया। मांडलिया नृत्य किस चीज से संबंधित है? मांडलिया नृत्य कहाँ होता है? निमाड़ में होता है। इसका वाद्ययंत्र जो है वह ढोल है और इसके अलावा निमाड़ में होता है और इसका वाद्ययंत्र ढोल है। और इसके अलावा यह जो नृत्य है यह स्त्री प्रधान नृत्य है।
आड़ा खड़ा नृत्य। आड़ा खड़ा जो नृत्य है इसे राजवाड़ी नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। एक राजवाड़ी नृत्य हो और एक आड़ा खड़ा नृत्य है। इसमें होता क्या है, देखो आड़ा खड़ा क्यों कहा जा रहा है इसको, आड़ा का मतलब होता है थोड़ा सा बेंड हो जाना और खड़ा मतलब सीधे रहना। तो क्या होता है जब व्यक्ति जो है वो आधा झुककर, जब नीचे झुककर डांस करता है, महिलाएं ज्यादातर आपने देखा होगा कि महिलाएं जो है झुक झुक कर डांस करती हैं, तो वो झुककर जब डांस करते हैं तो उसे आड़ा बोलते हैं और सीधे हो जाते हैं तो उसे खड़ा बोलते हैं। तो इस प्रकार से आड़ा खड़ा जो नृत्य है यह भी किसका होगा, तो स्त्रियों का नृत्य हो गया। अब पुरुष तो वैसे बहुत कम ऐसा डांस करते हैं, तो इस कारण से यह स्त्री प्रधान नृत्य है। किस क्षेत्र में? निमाड़ के क्षेत्र में होता है। मुख्य वाद्य यंत्र क्या है, आप देख सकते हैं, ढोलक, झांझ और मंजीरा और मंजीरा। इसके अलावा एक चीज आपको याद रखनी है कि यह नृत्य जो है वह निमाड़ के क्षेत्र में आयोजित होता है। डंडा नाच, डंडा नाच जो क्या है, इस यह पुरुष प्रधान नृत्य है। इसमें भगवान श्री कृष्ण की लीलाओं का वर्णन किया जाता है, भगवान कृष्ण की लीलाओं का डांस किया जाता है, पुरुष प्रधान डांस है। इसमें क्या होता है, राधा जी भी अगर बनना होता है ना तो कोई पुरुष भी राधा जी बन जाता है। जैसे कि पहले के समय में जो रामलीला होती थी ना, उस पर हम अक्सर देखते थे कि सीता माता का रोल था वो ज्यादातर पुरुष ही कर लिया करते थे। तो यह पुरुष प्रधान नृत्य है जो कि डंडा नाच कहलाता है। नेक्स्ट चलते हैं बुंदेलखंड के लोक नृत्य। देखो मालवा के लोक नृत्य देख लिए, निमाड़ के लोक नृत्य देख लिए, अब बुंदेलखंड के लोक नृत्य देखेंगे। बुंदेलखंड कौन सा क्षेत्र है? छतरपुर टीकमगढ़ वाला क्षेत्र है। जब हम बात करते हैं बुंदेलखंड में कानड़ा नृत्य की, तो यह नृत्य मध्य प्रदेश के क्षेत्र में धोबी समाज के द्वारा किया जाता है। तो किसके द्वारा? धोबी समाज के द्वारा। किस क्षेत्र में? बुंदेलखंड के क्षेत्र में। इसे कन्नड़ाई नृत्य के नाम से भी जाना जाता है। और इसमें मुख्यतः क्या चीजें वाद्य यंत्र के रूप में यूज होती हैं, तो ढोलक जो होती है, ढोलक और मृदंग का यूज इसमें वाद्य यंत्र के रूप में होता है। नेक्स्ट चलते हैं बधाई नृत्य। बधाई नृत्य जो है वो बुंदेलखंड का सबसे प्रसिद्ध नृत्य है। उत्सव में, किसी भी खुशी के मौके में, पुत्र रत्न की प्राप्ति में बधाई नृत्य किया जाता है। यह जो नृत्य है इसमें बांसुरी, आप देख सकते हैं बांसुरी दिखाई देगी हमें, बांसुरी दिखाई दे रही है यहाँ पर। इसके अलावा हमें ये देख सकते हैं हम शहनाई, इसके अलावा ढोल देख सकते हैं हम। तो बांसुरी, शहनाई और ढोल जैसे वाद्ययंत्रों में यह बधाई नृत्य किया जाता है, जो कि बुंदेलखंड का प्रमुख नृत्य है, विवाह जैसे शुभ अवसरों पे।
राई नृत्य। राई नृत्य को मध्य प्रदेश का राजकीय नृत्य का दर्जा भी प्राप्त है। किस क्षेत्र का है? बुंदेलखंड का क्षेत्र का है, आपको याद रखना है। कहीं कहीं बघेलखंड में भी यह नृत्य होता है, ऐसा नहीं कि नहीं होता है बिल्कुल भी। तो बुंदेलखंड का मुख्यतः यह लोक नृत्य है। इसके अलावा यह जो नृत्य है, इस नृत्य को महिला प्रधान नृत्य है, ये इसमें महिलाएं नृत्य करती हैं और इसमें जो है यह समूह में नृत्य होता है, जिसमें एक बीच में एक स्त्री खड़ी होती है, जिस बीच वाली जो मेन स्त्री होती है, मेन डांसर होता है, उसे बेड़नी कहा जाता है, बेड़नी। और जो बेड़नी है ना, ये डांस करती है और डांस करते करते एक जगह पे रुकती है और रुकते समय जब ये जो बातें बोलती है, जो गीत गाती है, उसे स्वांग कहा जाता है। मतलब बेड़नी की विराम अवस्था को स्वांग कहा जाता है। यहाँ पर एक बात और आपको याद रखनी है। इसके अलावा इस नृत्य की जब हम बात करते हैं तो यह कब किया जाता है? तो यह नृत्य जो है विवाह में, मतलब सेम विवाह, उत्सव, पुत्र रत्न की प्राप्ति, इन सब में यह नृत्य किया जाता है, राई नृत्य। नेक्स्ट saila nritya. saila nritya आपको याद होगा किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो ये हमने पढ़ा था कि बैगा जनजाति के द्वारा जो है वह सैरा नृत्य किया जाता है। जवारा जो है, देखो सैरा नृत्य की और थोड़ी सी बात कर लेते हैं, तो सैरा नृत्य है ये खरीफ और रबी की जब फसल बनती है ना, तो खरीफ और रबी की फसल के उत्पादन के बाद में यह नृत्य किया जाता है, जो कि मुख्यतः कृषक समाज के द्वारा किया जाता है। और ये जो है यह पुरुष प्रधान नृत्य है, पुरुष प्रधान नृत्य है। इसके अलावा जवारा नृत्य की बात करते हैं तो यह नवरात्रि के समय जब स्त्रियां जवारे को सिर पर रखकर डांस करती हैं तो वो ये जवारा नृत्य वो है। इसके अलावा एक चीज़ और याद रखनी है कि ये जो नृत्य है ना, ये रक्षाबंधन के दो दिन बाद जब हम कजलैया कजलैया छोड़ने जाते हैं तो उस समय भी ये नृत्य होता है कुछ स्थानों पे। ढिमराई नृत्य। ढिमराई नृत्य जो है यह बुंदेलखंड के ढीमर समाज के द्वारा किया जाता है। मुख्यतः इसमें ढोलक, सेम वही चीजें, ढोलक, झांझ और मृदंग के द्वारा यह नृत्य होता है, बुंदेलखंड के क्षेत्र में होता है। जवारा हम ऑलरेडी देख चुके हैं। फिर आएंगे बघेलखंड के लोक नृत्यों में। तो बघेलखंड के मुख्य लोक नृत्य कौन कौन से हैं? देखो बुंदेलखंड हमने पढ़ लिया, मालवा हमने पढ़ लिया, निमाड़ हमने पढ़ लिया, अब बघेलखंड में आ रहे हैं। बघेलखंड में जो पहला नृत्य है वो है pardhouni nritya. pardhouni nritya क्यों इंपॉर्टेंट है, किस कारण से इंपॉर्टेंट है, ये देखेंगे। यह जो नृत्य है pardhouni nritya किस क्षेत्र में होता है? बघेलखंड में होता है। कब किया जाता है? तो मुख्यतः ये जो है ये शुभ अवसरों पर, जैसे कि विवाह वगैरह हो गए, इन अवसरों पर किया जाता है। इसमें क्या होता है, इसमें यह किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो यह मुख्यतः किया जाता है बैगा जनजाति के द्वारा। तो जनजाति आपको याद रखनी है बैगा जनजाति के द्वारा।
और आपको एक चीज पता होगा कि बैगा जनजाति के जो पुरुष हैं वो विवाह के समय हाथी की सवारी करते हैं। ये चीज हमने जनजाति के समय देखी थी। तो बैगा जनजाति के पुरुष क्योंकि हाथी की सवारी करते हैं, इस कारण से इस नृत्य में जो पुरुष है, मेन जो कोई रहता है वो ना हाथी की पोशाक पहनता है और हाथी का स्वांग रचता है और इस पूरे कार्यक्रम को, इस पूरे नृत्य को अंजाम दिया जाता है। बात कर लेते हैं कौन कौन से वाद्य यंत्र, तो मुख्यतः ढोल इस नृत्य का वाद्य यंत्र होता है। नेक्स्ट चलते हैं saila nritya. saila nritya की जब हम बात करते हैं, ये नृत्य जो है किस क्षेत्र में, तो बघेलखंड के क्षेत्र में होता है। इसके अलावा आपको एक बात और याद रखनी है कि ये जो नृत्य है यह मुख्यतः पुरुष प्रधान नृत्य है, मतलब ज्यादातर जो है पुरुष इसमें डांस करते हैं, पुरुष प्रधान नृत्य है। इसमें जो पुरुष है वो डंडे या डंडा को रख कर नृत्य करते हैं, इस कारण से इसे saila nritya भी कहा जाता है। दादर नृत्य, दादर नृत्य जो है वह बघेलखंड की कोटवार जनजाति, कोल जनजाति और कहार जनजाति के द्वारा किया जाता है। तो कौन कौन सी जनजाति हो गई? पहली हो गई कोटवार, दूसरी हो गई कोल जनजाति, तीसरी हो गई कहार जनजाति। इन तीन जनजातियों के द्वारा दादर नृत्य किया जाता है। यह नृत्य जो है वह गायन में भी है, मतलब दादर नाम का एक गीत भी है और दादर नाम का एक नृत्य भी है, नृत्य शैली भी है। कलसा नृत्य, कलसा नृत्य कब किया जाता है? तो जब बारात की अवगान, अवगानी होती है, जब बारात आ रही होती तो बारात के आगमन के समय में यहाँ पर बुंदेल वो बघेलखंड के जो बनिया लोग हैं, बघेलखंड की जो जनजाति है, उनके द्वारा बारात के आगमन पर कलसा नृत्य किया जाता है। इसमें महिलाएं जो है अपने सर पर कलश रखती हैं और नृत्य करके दिखाती हैं। जैसे कि नॉर्मल हमारे सभी के क्षेत्रों में क्या होता है, जब भी बारात आती है तो दुल्हन की जो बहनें होती हैं, दुल्हन के जो परिवार की छोटी लड़कियां होती हैं, वो अपने सर पे कलश रखती हैं और नेंग वगैरह लेती हैं और उसके बाद बारात को अंदर आने देती हैं। तो वैसे ही सेम कंडीशन है, लेकिन यहाँ पे कलश रखे नृत्य किया जाता है। हमारे यहाँ नृत्य नहीं होते, बल्कि हमारे यहाँ नेंग लिया जाता है बस मात्र। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। फिर बात करते हैं केहरा नृत्य की। तो केहरा नृत्य जो है यह मुख्यतः स्त्री प्रधान नृत्य है, एक चीज ये याद रख लेनी है। और यह किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो एक जनजाति है जो मध्य प्रदेश में निवास करती है जिसका नाम है बारी जनजाति। तो बारी जनजाति के द्वारा केहरा नृत्य किया जाता है। और महिला जो मुद्रा बनाती है उसे फुरहरी कहते हैं ना, महिला को नहीं, महिला जो मुद्रा बनाती है, जिस मुद्रा में नृत्य करती है उसे फुरहरी कहा जाता है। नेक्स्ट बात करेंगे बिरहा नृत्य की। वही बात है, बिरहा नृत्य बिरहा के समय मतलब दुख के समय किया जाता है। स्त्री पुरुष दोनों इस नृत्य को कर सकते हैं, आप देख सकते हैं।
सबसे पहले जनजाति लोक नृत्य की बात करते हैं तो जनजाति लोक नृत्य में कर्मा लोक नृत्य की सबसे पहले बात होगी, क्योंकि कर्मा को लोक नृत्यों का राजा भी कहा जाता है। इसके साथ में Guinness book of world record में भी इसका नाम दर्ज है। यह गोंड, बैगा और बिंझवार जनजाति के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा कोरकू जनजाति भी इस नृत्य को करती है। तो सबसे पहले कि ये जनजाति, यह जो नृत्य है यह लोक नृत्यों का राजा कहलाता है, का राजा। इसके अलावा कौन-कौन सी जनजाति इसे करती है? तो यह नृत्य गोंड जनजाति करती है, इसके बाद में बैगा जनजाति करती है, इसके बाद में बिंझवार जनजाति करती है और इसके बाद में कोरकू जनजाति इस नृत्य को करती है। इस नृत्य को Guinness of Guinness book of world record में भी शामिल किया गया है। इस नृत्य की बहुत सारी शैलियां हैं। कौन-कौन सी शैलियां हैं? तो इस नृत्य की जो प्रमुख शैली है उसे लहकी, झरनी और रागिनी के नाम से भी जाना जाता है। लहकी, झरनी और रागिनी के नाम से इस नृत्य की शैलियों को जाना जाता है। इसके अलावा हम देखते हैं कि नृत्य किया कैसे जाता है। तो इसमें जो महिला प्रधान नृत्य है ये पुरुष भी इस नृत्य को कर सकते हैं। इस नृत्य में महिलाएं एक दूसरे के साथ समूह बनाकर नृत्य करती है, जिसमें आड़े खड़े की डांस की तरह जैसे किया जाता है, मतलब आड़े होकर महिलाएं डांस करती हैं, नीचे झुककर डांस करती हैं और ये एक विशेष प्रकार का नृत्य हमें दिखाई देता है। नेक्स्ट बात करेंगे दशहरा नृत्य की। तो देखो दशहरा जो है यह नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है, कहाँ पर महत्वपूर्ण है? तो यह नृत्य जो है वो गोंड जनजाति के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा और जो छोटी जनजाति हैं जैसे कि मुड़िया माड़िया, इनके द्वारा भी यह नृत्य किया जाता है। सैतम नृत्य, सैतम नृत्य जो है यह भी बहुत ही ज्यादा प्रसिद्ध है। किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो यह जो नृत्य है यह बैगा जनजाति के द्वारा किया जाता है। इसके अलावा यह नृत्य जो है वह किस उत्सव पे किया जाता है, किस समय किया जाता है? तो यह मुख्यतः विवाह के उत्सव पे, जब लोग बहुत ज्यादा प्रसन्न होते हैं उस समय में किया जाता है। तो विवाह के उत्सव पे किया जाने वाला नृत्य है और सामान्य अगर कोई उत्सव हो रहा है घर परिवार में तो उस समय यह नृत्य किया जाता है, सैतम नृत्य। saila nritya, saila nritya हम पढ़ चुके थे कि बैगा जनजाति के द्वारा किया जाता है और saila nritya जो है इसे डंडा नृत्य के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इस नृत्य में आप देख सकते हैं पुरुष प्रधान नृत्य है और लोग डंडा लेके डांस कर रहे हैं। तो डंडा नृत्य और पुरुष प्रधान नृत्य। इसके अलावा इसे हम ऑलरेडी उस चीज में देख चुके हैं जब हम आगे नृत्य पढ़ रहे थे उस समय। dehka nritya, dehka nritya प्रमुख हो जाता है क्योंकि कोल जनजाति के द्वारा किया जाता है। देखो कोल जनजाति के द्वारा कैसे याद रखना है? बहुत सिंपल सी ट्रिक बता रही हूँ आपको। कोल का मतलब कोयले से ले लो। पहले के समय में ट्रेन में कोयला डलता था, कोयला दहकता है, कोयले से आग लगती है, बस तो फिर कोयले से दहका नृत्य आपको बहुत इजीली याद रहेगा। दहका तो दहक गया, किससे दहका? कोयले से दहका, तो कोल से दहका, तो कोल से दहका, कोल दहका, कोल दहका, एकदम इजी ट्रिक है, एक बार याद कर लोगे हो जाएगा। ठीक, तो कोल से दहका आपको याद रखना है। तो दहका नृत्य कोल जनजाति से संबंधित है। डोहा नृत्य, डोहा नृत्य जो है वे विवाह के अवसर पर किया जाता है। इस नृत्य में आप देख सकते हैं विभिन्न प्रकार की आकृतियां थीम वाइज होता है, मतलब एक थीम बनाई जाती है इस नृत्य को करने के लिए डोहा नृत्य के द्वारा। अब अगर हम देख सकते हैं कि धनुष रखा गया है, तो धनुष जो प्रिय जनजाति है वो कौन सी है जो कि धनुष रखती है? तो धनुष रखने वाली जनजाति है भील जनजाति। और धनुष रखने के कारण ही इनका नाम भील पड़ा है। आपको पता होगा बिल्ल विल्लुवर ये दोनों शब्द धनुष से मिलकर ही आए थे। तो धनुष रखने वाली शिकारी जनजाति भील जनजाति के द्वारा यह नृत्य किया जाता है। किस अवसर पे? तो विवाह के अवसर पर। गरबी नृत्य, गरबी नृत्य ना हल्का गरबा के जैसे, तो गरबा गरबी नृत्य हमने ऑलरेडी कवर कर लिया है कि गरबा गरबी नृत्य किस समय में किया जाता है। कहरवा नृत्य, कहरवा नृत्य आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकता है। यह नृत्य गोंड जनजाति के द्वारा किया जाता है। और सारे नृत्य आपको पता है लोग नाचते कब हैं? जब वो बहुत ज्यादा खुश होते हैं, जब वो बहुत ज्यादा हैप्पी होते हैं तब वो नाचते हैं। लेकिन कुछ ऐसी जनजाति है जिनमें मृत्यु के समय भी लोग नाचते हैं, लेकिन ये खुशी वाला नाच है। तो विवाह के समय इस नृत्य का आयोजन किया जाता है, कहरवा नृत्य का। इसके साथ ही साथ में इस नृत्य का आयोजन जो है वह मृत्यु के उपरांत भी होता है। आपको एक चीज और भी याद रखनी है कि मृत्यु के उपरांत भी इस नृत्य का आयोजन होता है। इसमें मुख्यतः वाद्य यंत्र कौन सा है? तो नगाड़ा। तो नगाड़ा बजाकर यह नृत्य किया जाता है। और विवाह के समय कब? तो रात के समय में, दिन के समय में नहीं, रात के समय में यह नृत्य आयोजित होता है। रीना नृत्य, रीना नृत्य उतना ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि जनजातीय नृत्य है बस। पूजा नृत्य, पूजा नृत्य की हम बात करते हैं तो यह भी इतना ज्यादा महत्वपूर्ण नहीं है, पर एक चीज याद रख लेनी है कि किस जनजाति के द्वारा किया जाता है। तो पूजा नृत्य जो है वो गोंड जनजाति और इसके साथ में उरांव जनजाति के द्वारा किया जाता है। पूजा नृत्य गोंड जनजाति और उरांव जनजाति के द्वारा किया जाता है। भड़म, भड़म नृत्य किस जनजाति के द्वारा किया जाता है? तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है भड़म नृत्य। ये देखिए लोग सारे के सारे मास्क पहनकर नृत्य कर रहे हैं। और ये जो नृत्य आपको दिखाई दे रहा है ना, ये शिवराज सिंह चौहान जब आए थे मध्य प्रदेश के क्षेत्र में तो उस समय उनके सामने इस नृत्य की प्रस्तुति की गई थी। तो ये वही भड़म नृत्य है। किस जनजाति के द्वारा यह किया जाता है? तो यह जो नृत्य है यह हम देखते हैं भारिया जनजाति के द्वारा किया जाता है। और भारिया जनजाति कौन सी? मुख्यतः जबलपुर और छिंदवाड़ा वाली भारिया जनजाति। और इस नृत्य में जो महिलाएं होती हैं उन्हें भिड़नई कहा जाता है। जो ये नृत्य करती है भड़म नृत्य को, उन्हें भिड़नई कहा जाता है।
तो ये चीज भी याद रही कि भारिया जनजाति के द्वारा छिंदवाड़ा और जबलपुर वाले क्षेत्र में यह नृत्य किया जाता है और इसमें महिला प्रमुखों को भिड़नई कहा जाता है। नेक्स्ट चलते हैं मध्य प्रदेश में लोकनाट्य। मध्य प्रदेश में लोकनाट्य को हम कल समाप्त करेंगे, जिसमें हम मध्य प्रदेश में मालवा के लोकनाट्य, निमाड़ के लोकनाट्य, बुंदेलखंड के लोकनाट्य और बघेलखंड के लोकनाट्य को कवर करेंगे। लोकनाट्य का सामान्य अर्थ होता है लोक, मतलब लोगों के द्वारा जो नाटक किए जाते हैं उन्हें लोकनाट्य कहा जाता है। तो मिलते हैं हम आपसे नेक्स्ट वीडियो में। आपको हमारी क्लासेस कैसी लगी हमें कमेंट में ज़रूर बताइए। थैंक यू सो मच और प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए जिससे आपको हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके।